Hello students, I welcome you to this video lecture. इस लेक्चर में हम लोग indian polity एंड गवर्नेंस के एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे, that is the Legislative Procedure of the Parliament. Parliament का Legislative Procedure या फिर parliament में कानून बनाने की विधि या कानून बनाने का तरीका। ये UPSC के एग्जामिनेशन में जो एग्जामिनर्स हैं उनका बड़ा फेवरेट टॉपिक है। काफ़ी क्वेश्चंस यहाँ से पूछे जाते हैं, चाहे नेशनल डिफेंस एकेडमी हो, चाहे कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज हो, चाहे सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेज हो, किसी भी एग्जामिनेशन की आप बात कर लें, इसके अलावा UPSC के दूसरे एग्जाम्स की भी बात कर लें जिसमें जनरल स्टडीज वगैरह आती है। बड़ा फेवरेट टॉपिक है indian polity एंड गवर्नेंस में से एग्जामिनर्स वगैरह के लिए बहुत सारे सवाल यहाँ से पूछे जाते हैं। तो हम लोग इस लेक्चर में इस टॉपिक के बारे में बातचीत करेंगे कि Legislative Procedure क्या होती है, कानून बनाने की प्रोसेस क्या है, किस तरीके से उसको किया जाता है, क्या उसमें अलग-अलग वेरियस स्टेजेस आते हैं एंड किस तरीके के क्वेश्चंस इसमें से पूछे जा सकते हैं या किस तरीके के क्वेश्चंस इसमें से बन सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बा-, बातचीत या डिस्कशन वगैरह सब्सिक्वेंट लेक्चर्स में करेंगे। So here we begin. Legislative Procedure in the Parliament. इसमें Legislative Procedure जो ये वर्ड है इसका मतलब है कानून बनाने की प्रक्रिया या कानून बनाने की प्रोसेस। जैसा कि हमको पता है कि parliament या हमारी संसद जो है इसका जो मेन काम है वो है कानून बनाना। तो कानून कैसे बनाए जाएंगे, क्या तरीका होगा, क्या प्रोसीजर होगा, ये सारी चीजें जो है Legislative Procedure में आती हैं। अब Legislative Procedure क्या है इसको पढ़ने के पहले हमें एक चीज या फिर एक टर्म पता होना चाहिए जिसका नाम है बिल। बिल का मतलब क्या होता है? बिल बेसिकली लेजिस्लेशन का एक प्रोसीजर है, यानी कि कोई एक चीज है जिसके ऊपर आप कानून बनाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि parliament उसके ऊपर कानून बनाए, तो आप उससे रिलेटेड एक बिल लेकर आते हैं, या फिर आप इस तरह से कह सकते हैं कि एक कागज का टुकड़ा है जिसके ऊपर आपने एक पर्टिकुलर विषय से रिलेटेड एक कानून लिखा है। लेट से रेलवे की बात कर लेते हैं कि रेलवे में साफ सफाई को अनिवार्य कर दिया जाए, इससे रिलेटेड आप एक बिल लाना चाहते हैं। तो एक पेपर के ऊपर फिर आप अपना ऑब्जेक्टिव लिखेंगे कि भाई ये जो बिल है ये इसका नाम क्या है, तो आप लिखेंगे रेलवे का बिल है जिसमें मैं साफ सफाई से रिलेटेड जो भी है हम लोग चीजें करना चाहते हैं उससे रिलेटेड कोई एक नाम देंगे। फिर आप बताएंगे कि इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, इसकी जरूरत क्यों पड़ गई। फिर आप ये बताएंगे कि क्या इस बिल में प्रावधान रहने वाले हैं, क्या प्रोविजंस रहने वाले हैं, उन सब के बारे में आप डिस्कशन, डिस्कशन वगैरह उसमें जो भी होगा वो करेंगे। एंड इस तरीके से पूरा एक प्रपोजल बनाएंगे कि इससे आपके क्या क्या ऑब्जेक्टिव्स अचीव होंगे, ये करने पर आपने फिर जुर्माना लगाना है, फाइन करना है, ये करने पर आपने प्रोत्साहन देना है, अप्रिशिएशन देना है, जो भी है एक लंबा चौड़ा आपने प्रोसीजर बनाया है, एक प्रपोजल बनाया है। अब ये जो चीज है इसको जब आपने संसद में रखा, ये बोलते हुए कि रेलवे में, अ, साफ सफाई से रिलेटेड ये एक, अ, अपना, अ, जो है बिल लेकर आया हूं या फिर एक लेजिस्लेशन का प्रपोजल लेकर आया हूं, तो ये जो चीज है ये बिल कहलाती है। अब इस बिल को जब आप Legislative Procedure से गुजारोगे, कानून बनाने की प्रक्रिया से गुजारोगे, उसके बाद में ये बिल एक एक्ट बन जाएगा या फिर ये बिल एक कानून बन जाएगा। और एक्ट बनने के बाद में फाइनली ये लागू हो जाएगा, तो उसके बाद में जो भी इसके ऑब्जेक्टिव्स वगैरह हैं इस कानून के अंदर में फिर पूरे किए जा सकते हैं। तो बिल का मतलब क्या हो गया? बिल बेसिकली एक प्रपोजल है किसी भी विषय के ऊपर जिसपे parliament कानून बना सकती है, संसद कानून बना सकती है। उसमें से जो भी, अ, किसी विषय के ऊपर आप एक प्रपोजल लेकर आए हैं, आपने बताया है कि भाई ये ये सिचुएशंस अभी चल रही हैं, ये सिचुएशंस या फिर ये ऑब्जेक्टिव्स हम अचीव करना चाहते हैं, उसके लिए हम लोग ये लेजिस्लेशन का या फिर इस कानून का प्रपोजल लेकर आए हैं और संसद के सामने रख रहे हैं। तो ये चीज हो गई बिल। इसको प्रपोजल ऑफ लेजिस्लेशन को आपने Legislative Procedure से गुजारा और जब ये पास हो गया, ड्यूली इनैक्ट हो गया, जो भी Legislative Procedure है उसको जब इसने क्लियर कर लिया, उसके बाद में ये एक एक्ट या फिर एक कानून बन जाता है। अब ये जो बिल्स वगैरह होते हैं ये दो तरीके के होते हैं, एक होता है आपका गवर्नमेंट बिल और एक होता है प्राइवेट मेंबर्स बिल। इनके बारे में थोड़ा सा अपने को बातचीत करनी है। गवर्नमेंट बिल का मतलब होता है एक ऐसा बिल जिसको किसी मिनिस्टर के द्वारा प्रेजेंट किया जा रहा है। गवर्नमेंट का बिल, गवर्नमेंट बिल का मतलब होता है एक ऐसा बिल जिसको किसी मिनिस्टर के द्वारा प्रेजेंट किया जा रहा है। यानी कि आपकी जो भारत सरकार है, भारत सरकार का कोई मंत्री है, अगर वो किसी बिल को संसद में रखता है पास होने के लिए, या फिर यूं कह सकता हूं कि सरकार की तरफ से अगर कोई बिल आता है और उस, उसको किसी मिनिस्टर के द्वारा रखा जा रहा है, तो वो, वो जो बिल है वो कहलाता है आपका गवर्नमेंट बिल। अब सरकार में जो मंत्री हैं, मिनिस्टर्स वगैरह हैं, उनके अलावा अगर कोई और मेंबर ऑफ parliament है और वो अगर एक बिल लेकर आया है या फिर वो एक बिल जो है parliament के सदन में या पटल पे रखता है, तो वो बिल कहलाते हैं प्राइवेट मेंबर्स बिल। थोड़ा सा यहां पे ध्यान देने वाली बात है, प्राइवेट मेंबर्स बिल का मतलब क्या है कि सरकार में जो व्यक्ति मंत्री नहीं है, सरकार में जो व्यक्ति मंत्री नहीं है, उसके अलावा अगर कोई भी मेंबर ऑफ द parliament कोई बिल लाकर अगर संसद में रखता है, संसद के पटल के में रखता है, parliament के दोनों में से किसी भी एक हाउस में रखता है, तो वो बिल क्या कहलाता है, प्राइवेट मेंबर बिल। जैसे कि बीजेपी की बात करते हैं, इस वक्त बीजेपी की गवर्नमेंट चल रही है, तो बीजेपी के जो 303 सांसद चुनकर गए हैं, वो 303 के तीन सांसद जो हैं वो सबके सब मिनिस्टर्स नहीं है, उसमें से बीस, तीस, चालीस, पचास मिनिस्टर्स होंगे, मैक्स टू मैक्स 75 मिनिस्टर्स हो सकते हैं। तो ये जो गवर्नमेंट में जो आपके member of the parliament ministers वगैरह बने हैं, इसके अलावा अब इस पार्टी के जो मेंबर्स हैं, अगर उनमें से भी कोई व्यक्ति अगर बिल लेकर आता है, फिर से सुनिएगा, लेट्स ये 303 सांसद जो हैं अभी रूलिंग पार्टी के, इसमें से 75 मैक्स मैक्स टू मैक्स जो है वो आपके मिनिस्टर्स बन सकते हैं, इनको आप हटा दीजिए, जो व्यक्ति मिनिस्टर बन गए हैं उनको हटा दीजिए। इसके अलावा बीजेपी पार्टी के भी जो आपके मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट्स हैं, उनमें से भी अगर कोई व्यक्ति बिल लेकर आता है और संसद के पटल पर रखता है, तो वो बिल कहलाएगा प्राइवेट मेंबर बिल। तो ये रूलिंग पार्टी हो या अपोजिशन, दोनों पर लागू होता है। कोई भी ऐसा मेंबर ऑफ द parliament जो सरकार में मिनिस्टर नहीं है, अगर वो एक बिल लेकर आता है तो वो बिल कहलाता है प्राइवेट मेंबर्स बिल। और अगर कोई व्यक्ति या कोई मेंबर ऑफ द parliament जो सरकार में मिनिस्टर भी है, अगर वो एक बिल लेकर आता है, पटल पर रखता है, संसद के सामने रखता है, parliament के किसी भी हाउस में, तो वो बिल कहलाता है आपका गवर्नमेंट बिल। अब हम लोग बिल्स के बारे में और थोड़ा सा फर्दर बातचीत करेंगे। तो एक तो तरीका ये हो गया कि बिल्स जो हैं उनको आपने दो तरीके से क्लासिफाई किया, government bill and private members bill. इसके अलावा एक क्लासिफिकेशन और चलता है जिसमें बिल्स को चार कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है।
Ordinary bills, money bills, financial bills and constitutional amendment bills, इनके बारे में अब हम लोग बातचीत करेंगे। ऑर्डिनरी बिल्स का मतलब होता है ऐसे बिल जो फाइनेंशियल मैटर के अलावा किसी भी सब्जेक्ट के ऊपर लाए जा सकते हैं, यानी कि ऐसे बिल जो फाइनेंस ऑर्डिनरी सब्जेक्ट के ऊपर होते हैं, यानी कि सिर्फ एक आपके फाइनेंशियल सब्जेक्ट्स को आप हटा दीजिए, फाइनेंशियल सब्जेक्ट्स को अगर आपने हटा दिया, इसके अलावा अगर आप कोई भी सब्जेक्ट के ऊपर बिल लेकर आ रहे हैं तो उसको आप ऑर्डिनरी बिल की कैटेगरी में रख सकते हैं या फिर उसे ऑर्डिनरी, ऑर्डिनरी बिल की कैटेगरी में रखा जाता है। मनी बिल्स वो बिल्स होते हैं जो एक्सक्लूसिवली सिर्फ फाइनेंशियल मैटर्स के बारे में होते हैं या फाइनेंशियल मैटर से रिलेटेड होते हैं, यानी कि एग्जैक्टली ऑर्डिनरी बिल का उल्टा। ऑर्डिनरी बिल का मतलब क्या था? एवरीथिंग माइनस फाइनेंशियल बिल्स या फिर फाइनेंशियल सब्जेक्ट्स को आप हटा दीजिए, एवरीथिंग माइनस फाइनेंशियल सब्जेक्ट, तो जो भी होगा वो आपका ऑर्डिनरी बिल हो जाएगा। मनी बिल का मतलब क्या हो जाएगा? सिर्फ फाइनेंशियल सब्जेक्ट्स, इसके अलावा और कोई चीज नहीं। तो अगर आप फाइनेंशियल सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई बिल लेकर आते हैं, फाइनेंशियल विषयों से रिलेटेड अगर कोई बिल लाते हैं, तो वो कहलाता है आपका मनी बिल। थर्ड होते हैं फाइनेंशियल बिल्स। फाइनेंशियल बिल्स जो होते हैं ये भी फाइनेंस के मैटर्स वगैरह से रिलेटेड होते हैं, मगर ये मनी बिल से अलग होते हैं। कैसे अलग होते हैं उसके बारे में हम लोग आगे बातचीत में डिस्कस करेंगे। तो मनी बिल और फाइनेंशियल बिल दोनों फाइनेंस के मैटर से रिलेटेड है। Money bill exclusively financial matter से डील करता है, फाइनेंशियल बिल्स भी फाइनेंशियल मैटर से डील करता है, but it is different from money bill in a manner. किस तरह से डिफरेंट होता है आगे हम लोग बातचीत करेंगे। एंड लास्ट होता है constitutional amendment bill. Constitutional amendment bill का मतलब होता है ऐसे बिल्स जो कॉन्स्टिट्यूशन में बदलाव करने के लिए लाए जाते हैं। संविधान में अगर आपने कोई चेंजेस वगैरह करने हैं उसके लिए जो बिल आप लेकर आओगे उसको कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल बोला जाता है। इसके बारे में भी हम लोग आगे बातचीत करेंगे। तो ये जो है एक और क्लासिफिकेशन है जिसमें बिल्स को क्लासीफाई किया जाता है। और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने, हमारे संविधान ने इन चारों तरीके के बिल्स के पासिंग के लिए अलग-अलग तरीके के Legislative Procedures बनाए हैं, अलग-अलग तरीके की व्यवस्था दी है और उसी को फॉलो करते हुए इन बिल्स को पास कराना पड़ता है, तभी जाकर ये एक्ट बनते हैं। ऑर्डिनरी बिल्स के पासिंग के लिए एक अलग प्रोसीजर है, मनी बिल्स के पासिंग के लिए एक अलग प्रोसीजर है, फाइनेंशियल बिल्स की पासिंग के लिए अलग प्रोसीजर है एंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल्स की पासिंग के लिए एक अलग प्रोसीजर है। ये नहीं हो सकता है कि आप फाइनेंशियल बिल को ऑर्डिनरी बिल के प्रोसीजर से पास करा लो या ऑर्डिनरी बिल को मनी बिल के प्रोसीजर से पास करा लो। एक बार जब ये डिसाइड हो गया, डिफाइन हो गया कि ये बिल कौन सी कैटेगरी में आता है, तो फिर ऑर्डिनरी बिल है तो फिर ऑर्डिनरी बिल के प्रोसीजर से ही उसे पास कराना पड़ेगा, मनी बिल है तो मनी बिल के प्रोसीजर से ही उसे पास कराना पड़ेगा। And same goes for, goes for other also, financial bill या constitutional amendment bill, that whatsoever the bill is going to fall in the category, आपको उसी पर्टिकुलर प्रोसीजर को फॉलो करना पड़ेगा जिस कैटेगरी में वो बिल आता है। अब इनके बारे में हमने बातचीत करनी है। तो अब हम लोग ऑर्डिनरी बिल के बारे में बातचीत करेंगे। ऑर्डिनरी बिल को पास करने का क्या प्रोसीजर होता है इसके बारे में हम लोग डिटेल में बातचीत करेंगे।
तो ऑर्डिनरी बिल जो है, जैसा हमने बात की थी कि फाइनेंशियल मैटर्स के अलावा किसी भी सब्जेक्ट के ऊपर अगर कोई बिल आप लाते हैं तो वो ऑर्डिनरी बिल की कैटेगरी में आ सकता है या आता है। अब ऑर्डिनरी बिल जो है उसको parliament के दोनों में से किसी भी हाउस में आप इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, उसको आप parliament के दोनों में से किसी भी हाउस में ला सकते हैं। आप चाहें तो इसको rajyasabha में इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, आप चाहें तो इसे loksabha में इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। तो एक ऑर्डिनरी बिल parliament के दोनों में से किसी भी हाउस में लाया जा सकता है, ये तो पहली बात हो गई। अब parliament में आप चाहे उसे rajyasabha में लेकर आए, चाहे आप उस, चाहे आप उसे loksabha में लेकर आए, उससे वो फर्क नहीं पड़ता। मगर अगर आप चाहते हैं कि ऑर्डिनरी बिल को पास कराया जाए और उसको फिर एक एक्ट बनाया जाए, उसको एक कानून बनाया जाए, तो उसके लिए उसको पांच स्टेजेस से गुजरना पड़ता है। एंड इन पांच स्टेजेस से गुजरने के बाद में ही वो एक बिल जो, जो है वो फाइनली जाकर लॉ बनता है। वो पांच स्टेजेस कौन कौन सी हैं? पहली स्टेज का नाम है फर्स्ट रीडिंग, फिर आती है सेकंड रीडिंग, फिर आती है थर्ड रीडिंग, फिर आता है bill in the second house, and पांचवा और आखिरी स्टेप होता है एसेंट ऑफ द प्रेसिडेंट. मतलब अगर आप ये चाहते हैं कि एक ऑर्डिनरी बिल जो आपने लेट से loksabha में इंट्रोड्यूस किया है, आप उसे पास करवा के एक बिल, आप उसे पास करा के एक एक्ट बनाना चाहते हैं, वही जो हमारा एग्जाम्पल था कि रेलवे से रिलेटेड एक बिल हम लोग लेकर आए हैं, वो ऑर्डिनरी बिल की कैटेगरी में आता है और अब हम चाहते हैं कि हम उसको पास करा के एक एक्ट बना लें। तो उसको करना क्या पड़ेगा, उसको पहले फर्स्ट रीडिंग से गुजरना पड़ेगा, फिर सेकंड रीडिंग से गुजरना पड़ेगा, फिर थर्ड रीडिंग से गुजरना पड़ेगा, फिर bill in the second house की स्टेप से जाना पड़ेगा, एंड लास्ट में assent of the president, and उसके बाद में वो आ, एक लॉ या फिर एक एक्ट बनेगा। अब हम लोग इन एक एक स्टेप्स के बारे में बातचीत या डिस्कशन वगैरह करेंगे। तो अब हम लोग ऑर्डिनरी बिल के अलग अलग जो पैसेज के स्टेप्स होते हैं उसके बारे में बातचीत करेंगे। सबसे पहला आता है फर्स्ट रीडिंग। फर्स्ट रीडिंग का मतलब क्या होता है? लेट से आप एक बिल लाना चाहते हैं loksabha में, या फिर लेट से आप बिल लाना चाहते हैं rajyasabha में, तो जो भी व्यक्ति है, चाहे वो मिनिस्टर है चाहे वो प्राइवेट मेंबर है, जो इस बिल को लाना चाहता है, उसे सबसे पहले बिल लाने के पहले आपका जो हाउस है उसके सभापति से या फिर उसका जो उसको उसको जो प्रिसाइड कर रहा है उससे परमिशन लेना पड़ती है। loksabha के केस में आपको स्पीकर से परमिशन लेना पड़ती है और rajyasabha के केस में आपको चेयरमैन से परमिशन लेना पड़ती है। तो ये जो परमिशन आप लेते हैं कि मैं ये बिल इंट्रोड्यूस करना चाहता हूं और इसके लिए मैं हाउस के प्रेसिडेंट से या ये जो हाउस का स्पीकर या चेयरमैन है इनसे परमिशन लेना चाह रहा हूं, ये जो परमिशन कहलाती है इसको बोला जाता है लीव ऑफ द हाउस. यानी कि अगर आप चाहते हैं कि एक बिल को आप हाउस में लेकर आए, इंट्रोड्यूस कराएं, तो उसके लिए आपको प्रिसाइडिंग ऑफिसर जो है आपका हाउस का, loksabha के केस में स्पीकर और rajyasabha के केस में चेयरमैन, जिस भी हाउस में आप बिल ला रहे हैं उसके प्रिसाइडिंग ऑफिसर से आपको लीव मांगना पड़ती है। You have to ask for the leave of the house. Leave of the house का मतलब क्या है? बिल इंट्रोड्यूस कराने की परमिशन। तो एक बार जब आपको प्रिसाइडिंग ऑफिसर ने लीव ग्रांट कर दी, जब उसने आपको अपनी तरफ से परमिशन दे दी कि भाई ठीक है आप जो है इस बिल को इंट्रोड्यूस करिए, तो ये जो व्यक्ति ये बिल इंट्रोड्यूस करना चाह रहा था वो खड़ा होता है हाउस में और वो उस बिल का टाइटल रीड करता है और उसके ऑब्जेक्टिव्स को रीड करता है। यानी कि वो दो चीजें बताता है कि एक तो ये बिल का नाम क्या है, इससे ये समझ में आ जाता है कि बिल किसके बारे में है, और दूसरा इस बिल के ऑब्जेक्टिव्स, यानी कि इस बिल से आप अचीव क्या करना चाहते हैं, आप क्या चाहते हैं जो आपको इस बिल से मिल जाए।
उसके बारे में बातचीत की गई है। जैसे रेलवे की बात करते हैं, जो हम एग्जांपल लेके चल रहे हैं कि आप चाहते हैं सैनिटेशन या साफ सफाई से रिलेटेड आप एक बिल लेकर आए जिसमें रेलवे को साफ सुथरा रखना जो है हर व्यक्ति की, चाहे वो आपके पैसेंजर्स हों चाहे वो फिर आपके एम्प्लॉइज हैं, सबकी जिम्मेदारी बना दी जाए। तो आपने रेलवे क्लीनलीनेस वगैरह कुछ करके, रेलवे क्लीनलीनेस एक्ट करके आपने एक बिल लेकर आ गए, तो ये नाम रख दिया आपने उसका, तो ये टाइटल हो गया। और अब आपने ऑब्जेक्टिव्स पढ़ दिए कि इससे हमें रेलवे को साफ रखने में मदद मिलेगी, सैनिटेशन वगैरह का जो ड्राइव है वो ठीक रहेगा, स्वच्छ भारत अभियान जो है उसको हम लोग ज्यादा इफेक्टिवली कर पाएंगे एंड सारी चीजें इस तरीके से आपने सारी बातें जो है बता दी। तो ये आपने टाइटल रीड कर दिया और अपने ऑब्जेक्टिव्स रीड कर दिए। इसके बाद में इस बिल के ऊपर कोई डिस्कशन वगैरह नहीं होता। जब आपने टाइटल और ऑब्जेक्टिव्स रीड कर दिए उसके बाद में इस बिल के ऊपर अभी कोई डिस्कशन वगैरह नहीं होगा, कोई डिबेट वगैरह नहीं होगी। एंड आ, उसके बाद में होता यह है कि जो आपका ऑफिसर होता है, प्रिसाइडिंग ऑफिसर, loksabha के केस में स्पीकर और rajyasabha के केस में चेयरमैन, जिस भी हाउस में आपने बिल इंट्रोड्यूस कराया है वो इस बिल को बाद में गजट ऑफ इंडिया में पब्लिश करने के लिए भेज देता है और गजट ऑफ इंडिया में ये जो बिल है ये पब्लिश हो जाता है। तो ये जो दो स्टेप्स हैं, आपका खड़ा होना, वहां पे खड़े होकर टाइटल और ऑब्जेक्टिव्स को रीड करना, और दूसरा बाद में उस बिल का गजट में पब्लिश हो जाना, ये दोनों स्टेप्स जो हैं ये कहलाती हैं फर्स्ट रीडिंग। ये दोनों स्टेप्स का पूरा हो जाना, ये दोनों स्टेप्स का कंप्लीट हो जाना या कंक्लूड हो जाना, ये चीज कहलाती है फर्स्ट रीडिंग। और इस तरीके से आपके जो पांच में से पहला स्टेप होता है फर्स्ट रीडिंग का, वो खत्म हो जाता है। अब हम लोगों को बात करनी है सेकंड रीडिंग के बारे में। सेकंड रीडिंग की आ, में क्या होता है, इन सारी चीजों के बारे में हम लोग बातचीत करेंगे। सेकेंड रीडिंग जो है ऑर्डिनरी बिल के पैसेज की सबसे इंपॉर्टेंट स्टेज मानी जाती है। सेकेंड रीडिंग जो है वो आपकी ऑर्डिनरी बिल के पैसेज की सबसे इंपॉर्टेंट स्टेज मानी गई है। इस दरमियान होता यह है कि बिल की ना सिर्फ जनरल स्क्रूटिनी होती है मगर साथ ही साथ डिटेल स्क्रूटिनी होती है, यानी कि उसको जनरली भी कंसिडर किया जाता है और डिटेल में भी कंसिडर किया जाता है और उसके बाद ही उसके उसको लेके हम लोग आगे बढ़ते हैं। इस स्टेज में होता यह है कि जो बिल हमारा होने वाला है, जो कानून बनेगा आगे जाके, वो अपना फाइनल फॉर्म लगभग लगभग ग्रहण करता है। उसका एक्चुअल फाइनल स्ट्रक्चर कैसा होना होने वाला है वो सेकंड रीडिंग में डिसाइड होता है। इसलिए सेकंड रीडिंग जो है वो पूरे बिल के पैसेज की सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप या सबसे इंपॉर्टेंट प्रोसेस या प्रोसीजर मानी जाती है। अब इसमें तीन स्टेजेस होती हैं या तीन सब स्टेजेस होती हैं। जब आप सेकंड रीडिंग करते हैं तो सेकंड रीडिंग में तीन सब स्टेजेस होती हैं। इनके नाम है स्टेज ऑफ जनरल डिस्कशन, दूसरा आता है कमिटी स्टेज एंड तीसरा आता है consideration stage. Stage of general discussion, committee stage and consideration stage, इसके बारे में हम लोगों को बातचीत करनी है। तो सेकंड रीडिंग का मतलब क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट स्टेज है पूरे बिल के पैसेज के प्रोसीजर में। इसमें बिल जो है इसकी जनरल और डिटेल स्क्रूटिनी होती है, यानी इसको ओवरव्यू भी लिया जाता है और उसके अंदर आप गहराई में जाके इसकी एक एक चीज के बारे में आप बातचीत करते हैं, डिबेट एंड डिस्कशन किया जाता है। एंड मोर और लेस आपका बिल जिस तरीके से लॉ बनेगा फाइनली जाके, उसका जो भी शेप होने वाला है, मोर और लेस उसका जो ब्रॉड शेप स्ट्रक्चर है वो सब इसी स्टेज में डिसाइड हो जाता है। तीन स्टेजेस या तीन सब स्टेजेस आप सेकंड रीडिंग में करते हैं, stage of general discussion, committee stage and consideration stage. इनके बारे में हम लोगों को बातचीत करनी है।
पहला आता है स्टेज ऑफ जनरल डिस्कशन। देखिए होता क्या है, फर्स्ट रीडिंग हो गई है, उसका गजट में प्रिंटिंग वगैरह हो गई है बिल की, उसके बाद में जो प्रिंटेड कॉपीज हैं वो प्रिंटेड कॉपीज आपके हाउस के मेंबर्स को डिस्ट्रीब्यूट की जाती हैं। वो सारी प्रिंटेड कॉपीज हाउस के मेंबर्स को डिस्ट्रीब्यूट करने के बाद में उस बिल के ऊपर जनरल डिस्कशन वगैरह किया जाता है। बहुत डिटेल में नहीं जाते, मगर जनरल डिस्कशन किया जाता है कि इस बिल को लाने के पहले की परिस्थितियां क्या हैं, इस बिल को लाने की जरूरत क्या पड़ रही है, इस बिल को लाने के बाद में बदलाव कैसे हो सकते हैं, और इस आपके ये अपना जो भी है तर्क और जो भी है अपने पक्ष वगैरह और विपक्ष वाले सब अपनी अपनी बातचीत इसके ऊपर रखते हैं कि इस बिल से क्या फायदा होगा, क्या नुकसान हो जाएगा, इसमें क्या सुधार करने चाहिए, क्या बदलाव करने चाहिए। इस तरीके से एक डिबेट, जनरल डिस्कशन वगैरह जो है इसके ऊपर किया जाता है। जनरल डिस्कशन जब आपका खत्म हो जाता है उसके बाद में इस बिल को भेजा जाता है कमेटी के पास में। दो तरीके की कमेटीज हमारी parliament में होती हैं, एक होती है सिलेक्ट कमेटी और एक होती है ज्वाइंट कमेटी। एक होती है सिलेक्ट कमेटी और एक होती है ज्वाइंट कमेटी। सिलेक्ट कमेटी का मतलब होता है जिस हाउस में बिल को लाया गया है उस हाउस की कमेटी, यानी कि rajyasabha में अगर बिल को लाया गया है तो rajyasabha के मेंबर से मिलकर अगर कोई कमेटी बनी हुई है तो वो कहलाती है सिलेक्ट कमेटी। और ज्वाइंट कमेटी का मतलब होता है जिसमें parliament के दोनों हाउसों के मेंबर हैं, loksabha के भी मेंबर्स हैं और rajyasabha के भी मेंबर्स हैं। तो अगर लेट से बिल आपका loksabha में आया है और loksabha ने उस बिल को एक ऐसी कमेटी को भेजा जिसमें सिर्फ loksabha के मेंबर्स हैं तो भी वो सिलेक्ट कमेटी कहलाएगा। और अगर बिल rajyasabha में आया है और rajyasabha ने उस बिल को ऐसी कमेटी को भेजा जिसमें सिर्फ rajyasabha के मेंबर हैं तो भी वो कमेटी सिलेक्ट कमेटी कहलाएगी। मगर अगर दोनों में से किसी भी हाउस ने बिल एक ऐसे कमेटी को भेजा है जिसमें parliament के दोनों हाउसों के मेंबर हैं तो फिर वो ज्वाइंट कमेटी कहलाती है। तो जनरली होता यह है कि एक बार आपका जनरल डिस्कशन हो गया है तो उसके बाद जिस हाउस में बिल को लाया गया है वो हाउस अपनी सिलेक्ट कमेटी को जो बिल जो है अपनी सिलेक्ट कमेटी को भेज देता है। अब यहां से जो है हमारी सेकंड सब स्टेज शुरू होती है जिसको बोला जाता है कमेटी स्टेज। अब कमेटी स्टेज में होता यह है कि जो कमेटी है जिसके सामने बिल को रखा गया है वो बिल के एक एक क्लॉज को डिटेल में स्टडी करती है, एक एक क्लॉज के ऊपर डिबेट होता है, डिस्कशन होता है और क्लॉज बाय क्लॉज उसको डिस्कस करके पास करते हुए बिल में आगे बढ़ते हैं। कमेटी के अगर कोई मेंबर्स वगैरह हैं जिनको लगता है कि कोई क्लॉज वगैरह को हटाना चाहिए, इसको अल्टर करना चाहिए, रिपील करना चाहिए, तो वो उसके ऊपर भी बातचीत करते हैं। अगर वो चाहें तो किसी तरीके का अमेंडमेंट भी ला सकते हैं और अगर वो भी एक्सेप्ट कर लिया गया तो वो बिल का पार्ट बन जाता है। इस तरीके से कमेटी जो है उस बिल को पूरा खोद कर रख देती है, उस बिल को पूरा डिटेल में डिबेट और डिस्कशन वगैरह कर कर उस बिल को क्लियर करती है। अब जब ये कमेटी जो है इस बिल को क्लियर कर देती है, क्लियर कर कर ये बिल फिर से हाउस में वापस आता है। यहां से हमारी थर्ड स्टेज शुरू होती है जिसको बोला जाता है कंसिडरेशन स्टेज। कंसिडरेशन स्टेज में यह होता है कि जो बिल है, हाउस जो है बिल को क्लॉज बाय क्लॉज डिस्कस करता है। बिल के एक एक क्लॉज के बारे में डिबेट होती है, डिस्कशन होता है एंड उसके बारे में आप अपने पक्ष में विपक्ष में जो भी अपनी राय रखना चाहते हैं, जो भी मेंबर्स हैं वो रख सकते हैं।
इसके बाद साथ ही साथ अगर कोई व्यक्ति ये चाहता है कि आप इसमें कुछ अमेंडमेंट वगैरह करें, कोई मेंबर ऑफ द parliament या मेंबर ऑफ द हाउस जो है वो चाहता है कि आप इसमें अमेंडमेंट वगैरह करें, तो वो अमेंडमेंट भी ला सकता है, और अगर उनको भी एक्सेप्ट कर लिया गया तो फिर वो जो है बिल का पार्ट बन जाते हैं। इस तरीके से पूरे बिल के एक एक क्लॉज को डिबेट और डिस्कशन कर कर आपका पास किया जाता है और पूरा जो बिल है वो हाउस के द्वारा क्लियर किया जाता है। जब ये क्लियर हो जाता है तब हमारा कंसिडरेशन स्टेज भी पूरा हो जाता है और कंसिडरेशन स्टेज के पूरा होने के साथ ही साथ हमारी जो सेकंड रीडिंग है उसकी प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है। तो आपको समझ में आ रहा होगा, पहले हम लोगों ने जनरल डिस्कशन वगैरह किया, ओवरव्यू ले लिया हम, उसके बाद कमेटी में भेज के इसको इसके एकदम टेक्निकल एंड फाइनल डिटेल्स वगैरह में आप गए। एक बार यहां से क्लियर करने के बाद में हाउस ने फिर से उसकी एक एक चीज को स्टडी किया और उसके बाद में उसको क्लियर किया। इस तरीके से जनरल स्क्रूटिनी भी हो गई और डिटेल स्क्रूटिनी भी हो गई एंड मोर और लेस बिल जो रहने वाला है, जितने अमेंडमेंट्स वगैरह होने थे सब हो चुके हैं, मोर और लेस बिल जिस तरीके का रहने वाला है उसका फाइनल शेप उसको मिल चुका है। और यहाँ इसी के साथ में हमारी जो सेकेंड रीडिंग है वो हमारी खत्म हो जाती है। अब हम लोग आते हैं थर्ड स्टेप स्टेज या थर्ड स्टेप पर, जिसको बोला जाता है थर्ड रीडिंग। थर्ड रीडिंग में जो हाउस है उसके सामने बिल के ऊपर जो डिबेट है वो सिर्फ इस प्रश्न के ऊपर या इस क्वेश्चन के ऊपर कंफाइंड रहती है कि आपने बिल को एज अ होल एक्सेप्ट करना है या बिल को रिजेक्ट करना है। आपने पूरा बिल डिबेट कर लिया, डिस्कशन कर लिया, जो भी उसमें चेंजेस वगैरह करने थे कर लिए। अब जो आखिरी डिबेट हो रही है वो इस बात के ऊपर हो रही है कि हाउस इस बिल को एक्सेप्ट करेगा या फिर हाउस इस बिल को रिजेक्ट करेगा। या तो एक्सेप्टेंस होना है बिल का या फिर रिजेक्शन होना है। और इस स्टेज में आप किसी भी तरीके का कोई अमेंडमेंट वगैरह मूव नहीं कर सकते। थर्ड रीडिंग के वक्त में ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से सवाल पूछा जा चुका है। थर्ड रीडिंग के वक्त में किसी भी तरीके का कोई अमेंडमेंट्स वगैरह अलाउड नहीं होते हैं। इसका रीजन यह है कि बिल के बारे में जनरल प्रिंसिपल्स का डिस्कशन, डिबेट, अमेंडमेंट और जो भी सारी चीजें हैं वो सेकंड रीडिंग तक हो चुका है और दो बार हो चुका है, एक बार कमिटी स्टेज में हो चुका है और एक बार कंसिडरेशन स्टेज में हो चुका है। इसलिए इस स्टेज में किसी भी तरीके के कोई अमेंडमेंट वगैरह अलाउड नहीं किए जाते हैं। पूरी की पूरी डिबेट जो है इस बात पे कंफाइंड है कि आप या फिर हाउस जो है इस बिल को एक्सेप्ट करेगा या फिर हाउस इस बिल को रिजेक्ट करेगा। अब अगर वहां पे इस पूरी डिबेट के बाद में वोटिंग होनी है, उस वोटिंग में अगर जो मेजोरिटी ऑफ मेंबर्स प्रेजेंट हैं अगर उन्होंने इस बिल को एक्सेप्ट कर लिया या फिर इसके फेवर में वोट डाल दिया तो फिर ये बोला जाता है कि बिल जो है वो पास हो गया। और एक बार जब बिल पास हो गया है तो उसके बाद में हाउस का जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है इसके ऊपर ऑथेंटिकेट करता है, साइन करता है और इसको सेकेंड हाउस में भेजा जाता है। अगर ये loksabha में पास हुआ है तो फिर इसको rajyasabha में भेजा जाएगा, और अगर rajyasabha में इसको इंट्रोड्यूस किया गया था तो rajyasabha से पास होकर फिर अब ये loksabha में जाएगा और यहां से फिर अपना फोर्थ स्टेज शुरू हो जाता है जिसको बोला जाता है bill in the second house. उसके बारे में अब हम बात करेंगे। अब हम लोग आते हैं फोर्थ स्टेज के ऊपर जिसको बोला जाता है bill in the second house. Lok Sabha में अगर ये बिल इंट्रोड्यूस हुआ था और उसके बाद पास होकर rajyasabha में पहुंचा है, या फिर rajyasabha में अगर एक बिल इंट्रोड्यूस हुआ था और वहां से पास होकर loksabha में पहुंचा है, तो फिर उस स्टेज, अब ये जिस स्टेज पर है इसको बोला जाता है bill in the second house.
अब एक बार जब बिल दूसरे हाउस में आ गया, एक हाउस से पास होकर दूसरे हाउस में आ गया, तो फिर से यहाँ पर इसकी फर्स्ट रीडिंग होती है, इसकी सेकंड रीडिंग होती है, इसकी थर्ड रीडिंग होती है। तो ये फिर से इन तीन स्टेजेस से गुजरता है। फर्स्ट रीडिंग भी हो जाएगी, सेकंड रीडिंग भी होगी और थर्ड रीडिंग भी होगी, और इसके बाद में इसकी फिर से डिटेल स्क्रूटिनी की जाती है। तो parliament के दूसरे हाउस में आने के बाद में पहली जो तीन स्टेजेस हैं, first, second and third reading फिर से रिपीट की जाती है। ये सारा स्टेप होने के बाद में अब ये जो सेकेंड हाउस है इसके पास में ऑप्शंस क्या क्या है। इसके पास पहला ऑप्शन तो यह है कि बिल आपके हाउस में जैसा आया था वैसा का वैसा आप पास कर दीजिए, जस का तस आप इस बिल को पास कर दीजिए। दूसरा यह हो सकता है कि आप इस बिल को कुछ अमेंडमेंट्स वगैरह के साथ पास करिए। तीसरा यह हो सकता है कि आप इस बिल को ऑल टुगेदर रिजेक्ट कर दीजिए, आप मना कर दें कि हम इसको पास ही नहीं करेंगे, हम इस बिल को रिजेक्ट कर रहे हैं। और चौथा आप ये कर सकते हैं कि आप इस बिल को लटका के रखें, आप इसको पेंडिंग रखें, आप इसके ऊपर कोई एक्शन ना लें। चार एक्शंस या चार काम या चार चीजें जो हैं सेकंड हाउस में बिल आने के बाद में, जब उसकी first, second and third reading वहां पर भी हो चुकी है, ये किया जा सकता है। अब अगर सेकंड हाउस ने बिल को जैसा का तैसा पास कर दिया, जिस तरीके से वो आपके सेकंड हाउस में आया था पास होकर, अगर उसको जैसा का तैसा पास कर दिया, तब यह माना जाता है कि parliament के दोनों हाउसों से बिल जो है पास हो गया है। अगर आपने इसको अमेंडमेंट्स के साथ में पास किया है और जो पहला हाउस जहां से बिल आया था उसने आपके इन अमेंडमेंट्स को एक्सेप्ट कर लिया, उन्होंने मान लिया कि ठीक है सेकंड हाउस ने जो अमेंडमेंट्स किए हैं वो सही है और हम उनको एक्सेप्ट कर रहे हैं, तब यह माना जाता है कि बिल को मॉडिफाइड फॉर्म में दोनों हाउसों ने पास कर दिया है। फिर से बात सुनिएगा, बिल अगर एज यूजुअल पास हो जाता है तब माना जाता है बिल जैसा आया था वैसा का वैसा सेकंड हाउस में पास हो गया है। दूसरा, अगर अमेंडमेंट्स के साथ में पास हुआ है और उसके बाद में पहला हाउस जहां से बिल आया था उसने इस बात को एक्सेप्ट कर लिया कि ठीक है जो अमेंडमेंट्स वगैरह किए हैं सेकंड हाउस ने वो हमको एक्सेप्ट है, तब हम ये बोलेंगे कि बिल जो है वो मॉडिफाइड फॉर्म में दोनों हाउसों के द्वारा पास हो गया है। इस केस में यह होता है, चाहे पहले केस में हो या दूसरे केस में हो, इसके बाद में प्रेसिडेंट के पास में साइन करने के लिए या प्रेसिडेंट के पास में एसेंट के लिए इस बिल को भेज दिया जाता है। अगर इस बिल को रिजेक्ट कर दिया गया, अगर इस बिल को हाउस ने रिजेक्ट कर दिया, ऑल टुगेदर इसको पास करने से मना कर दिया, या फिर जिस दिन इनको ये बिल मिला था ऑफिशियली, ये बिल जिस दिन इनको मिला था उस दिन से छह महीने पास हो गए हैं और इन्होंने किसी भी तरीके का कोई एक्शन उस बिल के ऊपर नहीं लिया है, ना उस बिल के ऊपर आपने रिजेक्शन शो किया है, ना आपने एक्सेप्टेंस शो किया है, उस केस में यह माना जाता है, इन दोनों केसेस में फिर यह माना जाता है कि एक डेडलॉक की स्थिति उत्पन्न हो गई है, एक डेडलॉक जो है वो बन चुका है। और इसके बाद में प्रेसिडेंट जो है फिर एक ज्वाइंट सिटिंग बुला, का, बुलाते हैं जिसमें फिर इस डेडलॉक को सॉल्व किया जाता है। ज्वाइंट सिटिंग क्या होती है, क्या उसका प्रोसीजर है, उसके बारे में हम लोग सब्सिक्वेंट लेक्चर्स में बातचीत करेंगे। मगर अगर सेकंड हाउस ने बिल को रिजेक्ट कर दिया है या जिस दिन इनको बिल मिला था उस दिन से छह महीने निकल गए और कोई भी एक्शन उस बिल के ऊपर अगर नहीं लिया गया है, तो उस केस में यह माना जाता है कि एक डेडलॉक की स्थिति जो है वो निर-, निर्मित हो चुकी है। और प्रेसिडेंट फिर जो है वो ये बोलते हैं कि हम एक ज्वाइंट सिटिंग बुलाएंगे एक ज्वाइंट सिटिंग बुलाएंगे जिसमें इस डेडलॉक की स्थिति, स्थिति से स्थिति को क्लियर किया जाएगा। एक बार जब प्रेसिडेंट ने यह बोल दिया कि भाई ज्वाइंट सिटिंग बुलाई जाएगी, प्रेसिडेंट ने अगर ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया कि ज्वाइंट सिटिंग बुलाई जाएगी, तो फिर उसके बाद में parliament के दोनों हाउस उस बिल के ऊपर आगे कुछ नहीं कर सकते हैं। ज्वाइंट सिटिंग में parliament के दोनों हाउसों के मेंबर्स साथ में बैठते हैं, उसके ऊपर जो भी डिबेट एंड डिस्कशन होना होता है होता है, और फिर वहां पर वोटिंग होती है। अब अगर वहां पर यह बिल पास हो जाता है, मेजोरिटी ऑफ द मेंबर्स इसके फेवर में वोट डालते हैं, तो भी इस बिल को फिर प्रेसिडेंट के पास में एसेंट के लिए भेज दिया जाता है, और फिर उसके बाद में फिर प्रेसिडेंट के ऊपर है कि वो साइन करें या ना करें। मगर उसी के साथ में bill in the second house का जो प्रोसेस होता है या फिर जो आपकी चौथी स्टेज होती है वो समाप्त हो जाती है या वो खत्म हो जाती है। तो इस स्टेज में क्या क्या हुआ है, सेकंड हाउस में बिल आया, फर्स्ट सेकंड थर्ड रीडिंग उसकी हुई, और उसके बाद में उसके पास में चार ऑप्शन है, जैसा का तैसा पास कर दो, अमेंडमेंट्स के साथ पास कर दो, जैसे का तैसा अगर पास कर दिया या फिर अमेंडमेंट्स के साथ पास किया और पहले हाउस ने अमेंडमेंट्स को मान लिया, तब यह माना गया कि दोनों हाउसों से बिल पास हो गया और फिर यह जाता है प्रेसिडेंट के पास में साइन होने के लिए। अगर सेकंड हाउस ने बिल को ऑल टुगेदर रिजेक्ट कर दिया या फिर उसको पेंडिंग रखा, कोई एक्शन नहीं लिया और छह महीने निकल गए, दोनों में से किसी भी एक स्थिति में यह माना जाता है कि एक डेडलॉक जो है वो बन गया है, और उसके बाद में प्रेसिडेंट एक नोटिफिकेशन जारी करते हैं ज्वाइंट सिटिंग के लिए। ज्वाइंट सिटिंग में दोनों जो हाउसों के मेंबर हैं वो साथ में बैठते हैं, डिबेट डिस्कशंस होते हैं और उसके बाद में वोटिंग होती है। वहां अगर मेजोरिटी ऑफ द मेंबर्स ने पास कर दिया बिल को, तो उसके बाद में फिर इस बिल को भेजा जाता है प्रेसिडेंट के पास में एसेंट के लिए, और प्रेसिडेंट फिर अब उसके ऊपर साइन करें ना करें उसकी मर्जी है, मगर इसी के साथ में आपका जो bill in the second house का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाता है, वो समाप्त हो जाता है। इस तरीके से आपके जो चार स्टेजेस हैं, first reading, second reading, third reading and bill in the second house of the parliament, ये क्लियर हो जाते हैं। लास्ट स्टेज होती है एसेंट ऑफ द प्रेसिडेंट. आप parliament के दोनों हाउसों से बिल पास हो गया है, चाहे ओरिजिनल फॉर्म में हुआ हो, चाहे मॉडिफाइड फॉर्म में हुआ हो, चाहे ज्वाइंट सेटिंग से हुआ हो, जैसे भी पास हुआ है, एक बार पास होने के बाद में जब बिल प्रेसिडेंट के जब बिल पास हो जाता है parliament के दोनों हाउसों से, उसके बाद में उसको प्रेसिडेंट के पास भेजा जाता है या फिर प्रेसिडेंट के सामने रखा जाता है एसेंट के लिए या फिर उनके सिग्नेचर्स के लिए। अब प्रेसिडेंट ने अगर अपना एसेंट दे दिया या फिर प्रेसिडेंट ने अगर उस बिल के ऊपर साइन कर दिया, तो फिर वो बिल जो है वो बन गया एक लॉ या फिर एक एक्ट, और अब उसको स्टैट्यूट बुक में यानी कि कानून की किताब में जगह दी जाती है और उसके बाद में अब उसको अप्लाई किया जा सकता है। अगर प्रेसिडेंट ने अपना एसेंट विथहोल्ड करके रखा यानी कि उसके ऊपर साइन करने से मना कर दिया, तो फिर वो बिल खत्म हो जाएगा, फिर वो एक्ट नहीं बन पाएगा, क्योंकि प्रेसिडेंट जब तक साइन नहीं करते तब तक कोई भी एक्ट जो, तब तक कोई भी बिल जो parliament से पास हुआ है वो कानून नहीं बन सकता है। तीसरा यह हो सकता है कि अगर प्रेसिडेंट उस बिल को रिकंसिडरेशन के लिए रिटर्न कर दें, वो अगर parliament को ये बोल के बिल को लौटा दें कि आप इसके ऊपर फिर से मंत्रणा करें, आप इसके ऊपर फिर से विचार करें और उसके बाद में आप मुझे, उसके बाद में आप ये बिल भेजें मेरे पास, तो अगर प्रेसिडेंट ने एक बार बिल को रिकंसिडरेशन के लिए भेज दिया और parliament ने इसको फिर से पास कर दिया, चाहे मॉडिफिकेशन के साथ में पास किया हो चाहे विदाउट मॉडिफिकेशन पास किया हो, और फिर से अगर प्रेसिडेंट के पास में ये बिल जो है भेज दिया गया एसेंट के लिए, तब उनको फिर इसके ऊपर साइन करना पड़ता है, तब वो इसको लौटा नहीं सकते और उसके बाद में फिर वो एक एक्ट बन जाता है और उसको स्टैट्यूट बुक में जगह दी जाती है। तो आपके पास में तीन ऑप्शंस होते हैं जब प्रेसिडेंट के सामने बिल रखा जाता है, या तो साइन कर दें, या साइन करने से मना कर दें, या बिल को लौटा दें। और बिल लौटा दिया गया और फिर अगर पास होकर आ गया तो फिर आपको साइन करना पड़ता है। जो भी होगा अल्टीमेटली जब प्रेसिडेंट साइन कर देते हैं तो फिर आपका जो ये बिल है जो parliament के दोनों सदनों से पास हुआ था, ये फाइनली एक एक्ट बन जाता है और उसके बाद में इसको जगह दी जाती है स्टैट्यूट बुक में। स्टैट्यूट बुक यानी कि आपकी जो कानून की किताब है जिसमें सारे कानून वगैरह लिखे हैं, और स्टैट्यूट बुक में जगह देने के बाद में फिर इसको लागू करवा दिया जाता है। इस तरीके से जो है हमारा जो ऑर्डिनरी बिल की पासिंग का जो प्रोसीजर होता है वो पूरा हो जाता है और पांचवा स्टेज जो है आपका कंप्लीट हो जाता है। इस तरह से आपके ऑर्डिनरी बिल्स जो हैं वो पास होते हैं, इंट्रोड्यूस होने से लेके पूरा पासिंग का प्रोसीजर है, एंड फाइनली जब वो पास होते हैं उसके बाद में वो कानून बनते हैं और उसके बाद में वो लागू होते हैं। So with this we come to the end of the session. इस लेक्चर में हम लोगों ने बिल्स क्या होते हैं उसके बारे में बातचीत करी थी, उसके बाद बिल के अलग-अलग तरीके के प्रोसीजर्स के बारे में बातचीत करी थी, अलग-अलग तरीके के प्रकारों के बारे में बातचीत करी थी। फिर हम लोगों ने ऑर्डिनरी बिल के पासिंग की पूरी प्रोसीजर को डिटेल में स्टडी किया था। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग money bill and financial bills के बारे में बातचीत करेंगे। तो तब तक आप इसको स्टडी कर लें, अगर आपकी कोई क्वेश्चंस वगैरह निकल कर आते हैं तो आप पूछ लें, I will be happy to answer them and then will be carrying on with money bill and financial bills and other stuffs in the subsequent lecture. So by that moment of time, keep preparing, keep working hard, may God bless you all, and just don't give up. Keep working and keep moving. Jai Hind. Thank you.